नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे projection Of Points की एक और प्रॉब्लम के बारे में। तो चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं। अब ये क्वेश्चन में हमें दिया गया है, एक पॉइंट है P जो कि सिचुएटेड है फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर। तो यहाँ पर हम पहले क्वाड्रेंट सिस्टम ले लेते हैं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ चार क्वाड्रेंट हैं। तो जो पॉइंट है इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर है, ये हमें दिया गया है। It is 20 mm above HP, यानी कि ये क्या है हमारे पास हॉरिजॉन्टल प्लेन है और ये क्या है वर्टिकल प्लेन है। इससे कितनी ऊपर है वो 20 mm ऊपर है। तो ये पॉइंट जो है P कितना ऊपर है इससे, यहाँ से 20 mm ऊपर है। And 40 mm in front of VP, और VP से यहाँ से यहाँ तक की दूरी वो कितनी है, 40 mm की दूरी है। ड्रा इट्स प्रोजेक्शन, पहले तो हमें इसकी प्रोजेक्शन ड्रा करनी है। तो चलिए पहले प्रोजेक्शन ड्रा कर लेते हैं। एक एक्स वाई लाइन ले लेते हैं यहाँ पर। अब हमें पता है कि जो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन है उसमें फ्रंट व्यू ऊपर बनता है, टॉप व्यू नीचे। जब इस पी को हम इस तरफ से देखेंगे तो यहाँ पर हमें फ्रंट व्यू मिलेगा, यानी कि स्मॉल लेटर पी डैश। और जब ऊपर से देखेंगे इसकी प्रोजेक्शन एच पी पे यहाँ पर पड़ेगी। और हॉरिजॉन्टल प्लेन को हम कितना घुमाते हैं, 90 डिग्री क्लॉकवाइज। तो ये जो है हमें नीचे मिलेगा यहाँ पर, यानी कि P जो है नीचे मिलेगा। अब ये 40 होगा, यानी कि यहाँ से यहाँ 40 होगा और ये 20 है। तो यहाँ पर दो पॉइंट हमें मिल जाते हैं। अब अगर हम ये पॉइंट देखें, ये कौन सा पॉइंट है हमारे पास, P डैश है और इसकी दूरी कितनी है, 20 mm की है इस एक्स वाई लाइन से, यानी कि ये जो है हमारे पास। और यहाँ पर हम इसको मिला देंगे। अब दूसरा पॉइंट जो मिलेगा वो हमें कितनी दूर मिलेगा, 40 mm दूर। और ये क्या है हमारे पास, टॉप व्यू है, यानी कि फ्रंट व्यू ऊपर टॉप व्यू नीचे। तो ये तो हमने प्रोजेक्शन बना ली इसकी, जो हमें कहा गया था फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर इस तरह से प्रोजेक्शन बनेगी, दोनों जो इसके व्यू हैं पी पॉइंट के। फाइंड इट्स शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, अब हमें इसका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या जरूरी होता है, ऑक्सिलरी प्लेन। ऑक्सिलरी प्लेन यानी कि जैसे ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है, ये वर्टिकल प्लेन है, यहाँ पर एक तीसरा प्लेन आ जाएगा इस तरह से। तो ये होता है ऑक्सिलरी वर्टिकल प्लेन, एवीपी भी बोलते हैं जिसको। तो ये प्लेन हमने बना लिया। तो इसकी हमें जरूरत पड़ेगी, क्यों? क्योंकि हमें साइड व्यू बनाना पड़ेगा, तभी शॉर्ट जो डिस्टेंस है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो निकलेगा। अब इसका साइड व्यू जो है इसका पीछे यहाँ पर बनेगा, लगभग यहाँ पर मान लेते हैं। तो यहाँ पर मान लिया हमने कि ये बन गया हमारा यहाँ पर। तो यहाँ पर ये आ गया साइड व्यू, यानी कि पी डबल डैश, इसी से शो करते हैं। अब यहाँ से अब इसने कहा है कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड आउट करना है from the intersection of H P V P and auxiliary plane, यानी कि जो इंटरसेक्शन है, जो ये पॉइंट है इन तीनों का, वर्टिकल प्लेन, हॉरिजॉन्टल प्लेन और ये ऑक्सिलरी प्लेन है, तो यही इंटरसेक्शन हो गया। तो यहाँ से यहाँ तक का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा, यानी कि इसकी प्रोजेक्शन पीछे वहां पर पड़ी, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो है कितना होगा इसका, तो वो चीज़ फाइंड आउट करनी है। तो पहले हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस दिया होता था, उसके थ्रू हम फ्रंट व्यू और टॉप व्यू बनाते थे किसी पॉइंट के। यहाँ पर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को निकालना है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, पहले तो एक लाइन ले लेते हैं बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर एक्स वाई के, तो ये ले लेते हैं कि एक्स वन वाई वन ये वाली लाइन हमने ले ली। अब यहाँ से जो ये फ्रंट व्यू है, अब देखिए ये जो फ्रंट व्यू है इसकी सीधी एक हम प्रोजेक्शन लाइन ले लेंगे, सीधी एक प्रोजेक्शन लाइन, और जो ये टॉप व्यू है उसको हम यहाँ से यहाँ मिला देंगे। अब हमें पता है कि हॉरिजॉन्टल प्लेन को हमें यहाँ पर लाना पड़ेगा, यहाँ था क्योंकि ये व्यू जो है नीचे बनाया हमने, हॉरिजॉन्टल प्लेन यहाँ पर होना चाहिए। तीनों से दूरी हमें बतानी है, यानी कि इसको जो है हम यहाँ से यहाँ एक आर्क लगाएंगे तो ये जो है पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि ये प्रोजेक्शन यहाँ आई, यहाँ से प्रकार रखी यहाँ पेंसिल, और ये जो है प्रोजेक्शन लाइन लगाई, ये यहाँ पर आ गया पॉइंट, यानी कि हॉरिजॉन्टल प्लेन का पॉइंट ये हमें मिल गया। इसको यहाँ से ऊपर मिला देंगे और यहाँ से इसको एक पॉइंट हमें मिल जाएगा और यहाँ से यहाँ मिला देंगे। अब ये जो पॉइंट मिला है ये कौन सा मिला है हमें, ये साइड व्यू का मिला है पी डबल डैश, और ये जो है हमारे पास ये क्या हो जाएगा हमारे पास शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, इसको हम मेजर कर लेंगे, इसको मेजर करेंगे हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से इसको काम करना है। पहले हमें ये जो है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस दिया होता था, फिर इसके थ्रू हम फ्रंट व्यू और फिर टॉप व्यू बनाते थे, और उससे क्या होता था कि जो ये प्रोजेक्शन है उनसे ये व्यू बन जाते थे। लेकिन यहाँ पर हम उल्टा चलेंगे, फ्रंट व्यू टॉप व्यू दिया है, इससे हम जो है यहाँ से यहाँ इसको घुमाएंगे, ये पॉइंट से मिलेगा हमें ये वाली प्रोजेक्शन और इसके सीधे मिलेगी ये प्रोजेक्शन, तो हमें ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस मिल जाएगा। इसको हम फाइंड आउट कर लेंगे, इसको मेजर करेंगे, हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो ये इनका इंटरसेक्शन हो जाता है, और ये जो है हमें हॉरिजॉन्टल प्लेन का पॉइंट हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा एक तरह से, और जो वर्टिकल प्लेन का पॉइंट ये तो है ही, यानी कि यहाँ से यहाँ प्रोजेक्शन, यहाँ से यहाँ प्रोजेक्शन, ये ही होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इस तक का, यानी कि ऑक्सिलरी प्लेन पर जो व्यू बनेगा इस पॉइंट का पीछे प्रोजेक्शन लेंगे तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा। तो इस तरह से ये स्पेस के अंदर अगर हम देखें यहाँ पर horizontal plane, vertical plane और ऑक्सिलरी प्लेन के साथ ये यहाँ पर होगा पॉइंट। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।